सऊदी अरब का नाम आते ही उसके कानून की तरफ ध्यान जाता है, क्योंकि पूरे विश्व में इस देश का कानून सबसे भयानक और ख़तरनाक है और इसीलिए वहाँ पर लोग कुछ भी गलत करने से पहले कई बार सोचते हैं। सऊदी अरब को लोग रेत, तेल, शेख और मक्का मदीना की वजह से जानते हैं, लेकिन आज हम आपको सऊदी अरेबिया के कानून और इसके फैक्टर्स बताएंगे जो आप हमेशा से जानना चाहते थे लेकिन कोई भी आपको नहीं बताता था। आज हम आपको इस देश के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ-साथ इस देश के कुछ कानून के बारे में भी बताने वाले हैं, जिसे जानकर आप जरूर हैरान होंगे। सऊदी अरब दुनिया का तेरहवें नंबर का सबसे बड़ा देश है। इसका क्षेत्रफल इक्कीस हजार उनचास हजार छह सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर है। हैरानी की बात तो यह है कि सऊदी अरब क्षेत्रफल के मामले में इतना बड़ा देश है, फिर भी इस देश में एक भी नदी नहीं है। सऊदी अरब में महिलाओं को नकाब में रहना पड़ता है और यदि किसी महिला का रेप होता है तो अपराधी को तब तक सजा नहीं मिलती जब तक इस अपराध को देखने वाले कम से कम चार गवाह नहीं मिल जाते। सऊदी अरब में किसी भी महिला किसी गैर मर्द से नहीं मिल सकती और जब भी कोई महिला घर से बाहर पब्लिक प्लेस पर निकलती है तो उसके साथ परिवार का कोई ना कोई सदस्य जरूर होना चाहिए। ये कानून पूरे सऊदी अरब में सख्ती के साथ लागू किया गया है। सऊदी अरब शायद दुनिया का वह देश है जहां पर महिलाओं को बैंक अकाउंट तक खोलने के लिए अपने पति की इजाज़त लेनी पड़ती है। अगर वह अपने पति से इजाज़त नहीं लेती तो फिर उन्हें इसकी मंजूरी नहीं मिलती। सऊदी अरब में आप पॉर्न वीडियोस नहीं देख सकते। अगर ऐसा करते पकड़े गए तो आपको बहुत ही भयानक सजा दी जाएगी। अगर कोई भी टूरिस्ट सऊदी अरब जाता है तो उसको एक बात का ख्याल ज़रूर रखना होता है कि आप इस देश में बिना किसी की इजाज़त के फ़ोटो खींच नहीं सकते। यदि ऐसा करते आप पकड़े गए तो आपको इस देश के कानून का सामना करना पड़ता है। इसी वजह से इस देश में घूमने जाने वाले हर एक टूरिस्ट को यह बात समझाई जाती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा तेल सऊदी अरब में ही बनता है और यहाँ पर तेल की कीमत पानी से भी कम है। सऊदी अरब मौत की सज़ा देने वाले देशों में चौथे नंबर पर है। यहाँ पर अपराधी को सर कलम करके मारने की सज़ा दी जाती है। हालांकि सर कलम करके मारने वाले तलवारबाजों की कमी के कारण इस देश ने कई नए रास्ते निकाले हैं मौत की सज़ा के लिए। सऊदी अरब में काम करने वाले 80% मजदूर बाहरी देशों से हैं, जो कि ज़्यादातर गैस और तेल के सेक्टर में काम करते हैं। इस्लाम में सबसे पवित्र माने जाने वाले मक्का और मदीना सऊदी अरब में ही स्थित हैं। यहाँ हर साल लाखों की तादाद में मुसलमान आते हैं। इस स्थान पर गैर मुस्लिम को जाने की अनुमति बिल्कुल भी नहीं है। सऊदी अरब में 95% रेगिस्तान है और इसलिए यहाँ पर पीने का पानी बहुत ही कीमती चीज़ माना जाता है। ये देश समुद्र के पानी को पीने लायक बनाकर इसका इस्तेमाल करता है। सऊदी अरब में कोई भी महिला कार ड्राइव नहीं कर सकती। सऊदी अरब में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सिगरेट पी जाती है। यहाँ के सामान्य लोग ही हर रोज़ करीब पाँच सौ रुपये की सिगरेट पी जाते हैं। पूरी दुनिया में सऊदी अरब एक ऐसा देश है जहाँ पर वैलेंटाइन दिवस नहीं मनाया जाता। इस दिन के आसपास के दिन पूरे हफ्ते तक कोई भी दुकानदार दिल के आकार की कोई भी चीज़ बेच नहीं सकता। सऊदी अरब में यदि कोई गैर मुस्लिम सालों से यहाँ पर रहता है तो भी उसको यहाँ की नागरिकता नहीं दी जाती। इतना ही नहीं, यहाँ पर लोग अपनी पूजा पद्धति भी अपना नहीं सकते। अगर सऊदी अरब में कोई किसी की संपत्ति आग लगाता है तो उसको सजाए मौत दी जाती है। सऊदी अरब में जादू टोने पर पूरी तरह से बैन लगा हुआ है। यहाँ पर एक स्पेशल पुलिस की टीम जादू टोने करने वाले लोगों को पकड़ने के लिए ही मौजूद है। ऐसा करने वाले अपराधी का गला काट दिया जाता है। सऊदी अरब की सीमाओं के भीतर गैर मुस्लिम को दफनाना पूरी तरह से प्रतिबंध है। पहले सऊदी अरब में महिलाओं को चुनाव में वोट देने की अनुमति नहीं थी, लेकिन सन 2015 के चुनाव से उनको वोट देने की परमिशन दी गई। रियाद सऊदी सऊदी अरब का सबसे बड़ा ऊँट का बाजार है। यहाँ पर हर रोज तकरीबन 100 ऊँट बेचे जाते हैं। सऊदी अरब में बर्थ कंट्रोल गैर कानूनी है। इसका मतलब यहाँ पर आप कितने चाहो बच्चे पैदा कर सकते हो। सऊदी अरब में टैक्स की जगह कुल संपत्ति पर 2.5 प्रतिशत ज़कात दिया जाता है। सऊदी अरब में आप सैंडविच पर सॉस डालकर नहीं खा सकते। तो दोस्तों, कैसे लगे आपको सऊदी अरब के ये अनोखे से कानून? कमेंट में लिखकर हमें जरूर बताएं। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के बटन को दबाकर ऑल के ऑप्शन को जरूर सेलेक्ट करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।